हेलो दोस्तों, आप दिख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर के एग्जाम को लेकर जो है डीयू की तरफ से जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है रिलीज कर दिया गया है कि आपका एग्जाम जो है ऑनलाइन मोड में कंडक्ट करवाया जाएगा या फिर जो है ऑफलाइन मोड में, चाहे आप डीयू के रेगुलर कॉलेज के छात्र हो, एनसीबीएफ के छात्र हो या फिर जो है स्कूल ऑफ लर्निंग के छात्र हो। तो पूरे डिटेल में आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि डीयू से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय की तरफ से जो है काफ़ी लंबे इंतजार के बाद जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है रिलीज कर दिया गया है और इसमें साफ-साफ क्लियर कर दिया गया है कि जिन छात्रों का जो है मई जून में एग्जाम होगा, चाहे वो फोर्थ सेमेस्टर के छात्र हो या फिर जो है सिक्स सेमेस्टर के छात्र हो, तो उनका एग्जाम जो है ऑफलाइन माध्यम से ही जो है लिया जाएगा। हालाँकि छात्रों को जो है कुछ छूट दिया गया है, तो ये नोटिफिकेशन जो है हम डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि आखिर इसमें जो है क्या-क्या छात्रों को जो है छूट दिया जा रहा है। तो दोस्तों, ये नोटिफिकेशन जो है कल शाम को ही जो है डीयू की तरफ से जो है रिलीज़ कर दिया गया था, तो इसको जो है हम एक बार पढ़ लेते हैं। इन कंटिन्यूशन ऑफ नोटिफिकेशन इतना इतना डेटेड ग्यारह दो दो हज़ार बाईस द फॉलोइंग प्रोविजन है, यानी कि इसमें यही कहा गया है कि ग्यारह दो दो हज़ार बाईस को जो है एक नोटिफिकेशन जो है डीयू की तरफ से जो है रिलीज़ किया गया था, जिसमें कहा गया था कि आपका एग्जाम जो है मई जून में ऑफलाइन माध्यम से होगा। तो उसी को लेके जो है कंटिन्यू ये नोटिफिकेशन जो है और आपका एग्जाम जो है, चाहे वो सेकेंड सेमेस्टर के छात्र हो, फोर्थ सेमेस्टर के छात्र हो, सिक्स सेमेस्टर के छात्र हो या फिर जो है एट सेमेस्टर के ही छात्र क्यों ना हो, तो उनका एग्जाम जो है मई जून में फिजिकल मोड में ही जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ये जो है अब कंफर्म हो गया है। बाकी इसको लेके जो है कुछ पॉइंट दिया गया है और छात्रों को कुछ छूट दिया गया है एग्जाम में। ये जो है कुछ पॉइंट जो है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे पहला जो है, duration of examination for each paper shall be extended for the additional thirty minutes as a special one time measure, यानी कि इसमें यही कहा गया है कि छात्रों को जो है एग्जाम के लिए जो है तीस मिनट जो है एक्स्ट्रा दिया जाएगा। यानी कि अभी तक जो है ऑफलाइन एग्जाम जो है तीन घंटे का होता रहा है, लेकिन अब जो है साढ़े तीन घंटे का इस बार जो है एग्जाम आपका लिया जाएगा, तो आधा घंटा जो है एक्स्ट्रा टाइम जो है आपको दिया जा रहा है। बाकी दूसरा जो है, faculty department will be requested to the given additional choices in the question paper wherever applicable, यानी कि इसमें यह कहा गया है कि फैकल्टी और डिपार्टमेंट से जो है रिक्वेस्ट किया जाता है कि छात्रों को जो है, उम, एडिशनल चॉइस करने का जो है क्वेश्चन पेपर चॉइस करने का जो है ऑप्शन दिया जाएगा और फिर जो है आप अपना एग्जाम जो है देंगे। तीसरा जो है, those student who have fill the examination form and are not able to appear for, uh, it due to, uh, justifiable reason, यानी कि इसमें यह कहा गया है कि जो छात्र एग्जामिनेशन फॉर्म तो अपना फिलअप कर देते हैं लेकिन किसी कारण से अपना एग्जाम जो है नहीं दे पाते हैं मई जून में फिजिकल मोड में, तो उनके लिए दोबारा से जो है सेकेंड फेज में जो है एग्जाम जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। तो इसी को लेकर जो है यहाँ पे जो है ये कहा गया है। बाकी चौथा जो है, faculty department college will be requested to the provide study material to the, uh, needed student यानी कि यहाँ इसमें ये कहा गया है कि फैकल्टी डिपार्टमेंट और कॉलेज से जो है रिक्वेस्ट किया जाता है कि जिन छात्रों को जो है स्टडी मटेरियल की ज़रूरत है, उन्हें जो है उपलब्ध करवाया जाए। बाकी पांचवा जो है faculty department college will be requested to the conduct mock test in additional to classes test of I A यानी कि इसमें यह कहा गया है कि फैकल्टी डिपार्टमेंट और कॉलेज से जो है रिक्वेस्ट किया जाता है कि छात्रों के लिए जो है मॉक टेस्ट करवाया जाए उसके बाद जो है एडिशनल क्लासेस लिया जाए जिसमें उन्हें जो है अच्छे से समझाया जाए। तो इसी के बारे में कहा गया छठा चीज़ जो है faculty department college will be requested to the upload the syllabus on the their respective website. यानी कि इसमें जो है फैकल्टी डिपार्टमेंट और कॉलेज से जो है रिक्वेस्ट किया जाता है कि आपको जो है अपना जो है सिलेबस जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है रिलीज़ कर दिया जाए। तो इसी को लेके जो है ये नोटिफिकेशन है। तो उम्मीद है कि आपको जो है पूरा जो है समझ में आ गया है। बाकी और भी कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके या फिर डायरेक्ट Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल गया है, मिल जाएगा। बाकी उम्मीद है कि आपको जो है पूरा मामला समझ में आ गया है कि आपका एग्जाम जो है अब मई जून में जो है ऑफलाइन माध्यम से ही जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। अब जो है कोई भी ऑप्शन आपके पास में नहीं है, तो आप जो है अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर दे। बाकी और भी कोई कन्फ्यूजन होगा या फिर कोई सवाल होगा तो आप हमें कमेंट करके भी जो है पूछ सकते हो। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से और वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।